नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का पाथफाइंडर पर। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है जो जितनी तेजी से ऊपर उठता है वो कई बार उतनी ही तेजी से नीचे भी गिरता है। दोस्तों, चाइना जिस प्रकार से ग्रो किया है पिछले तीन दशक की अगर हम बात करें तो वो एक मिरेकल रहा है, क्योंकि हम पूरे इतिहास में देख लें, जब से पृथ्वी में मानव रहे हैं आप तब से देख लें, कभी भी किसी भी देश में इतने बड़े जनसंख्या को इस गति से गरीबी से नहीं बाहर निकाला गया है जिस गति से चाइना ने ये करके दिखाया है। पर दोस्तों, अब कहा जा रहा है चाइनीज ग्रोथ इंजन, इससे पहले वो सुपर पावर बनता, उसके पहले ही अब ये धीमी पड़नी शुरू हो चुकी है। अब चाइना का डाउनफॉल शुरू हो गया है, चाइना का अब पतन शुरू हो चुका है। दोस्तों, इस प्रकार से चाइनीज इकोनॉमी दलदल में फंस चुकी है, जहां से उसे निकालना बेहद कठिन होने वाला है, ऐसा कहा जा रहा है। दोस्तों, अगर हम देखें तो ऐसा लग रहा है मानो जैसे इतिहास अपने पन्नों को दोहरा रहा है। इतिहास में दोस्तों पटकथा वही होती है, बस किरदार बदलते हैं। यहां पर चाइना वही किरदार कहीं ना कहीं हमें देखने मिल रहा है जो कुछ वर्ष पूर्व इस देश का था। क्या आप ये ग्राफ देख पा रहे हैं दोस्तों? ये इकोनॉमिक ग्रोथ का ग्राफ दिख रहा है, किस प्रकार से किस रेट से जीडीपी ग्रो की है। जैसा आप यहां पे देख पा रहे हैं दोस्तों, ये 1956 से 1973 वो टाइम रहा है जब ये इकोनॉमी 9.1% से ग्रो कर रही थी। दोस्तों, ये इकोनॉमी है जापान की। ये वो वक्त था जब जापान के बारे में कहा जाता था ये आने वाले दिनों में अमेरिका को सरपास करने वाला है, अमेरिका को अगर कोई इकोनॉमी टक्कर देगी तो वो जापान होगी। जापानीज Growth Story को भी एक मिरेकल कहा जाता था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जापान भयानक भीषण गरीबी से गुजर रहा होता है और उसके बाद वो तेजी से अपने आप को कहीं ना कहीं डेवलप करता है। पर दोस्तों, यहां पे आपको बताना चाहूंगा, चाइनीज मिरेकल अपने आप में बहुत बड़ा मिरेकल है, क्योंकि जापान के पास सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम तक एक, अगर आप देखें तो इंडस्ट्रियल बेस डेवलप हो चुका था, चाइना के पास वो नहीं था। तो यहां पे अगर आप देखें दोस्तों तो 1956 से 1973 में ऐसी कहानी आती है कि जापान दुनिया भर में यही कहा जाता है कि it is going to be the next super power, America को हटा देगा। अगर आप देखें जो भी इंडस्ट्रीज लग रही होती हैं इस बीच में, अगर आपने फिल डॉग की, फिल नाइकी की शू डॉग पढ़ी है तो उसमें भी आप देखेंगे कैसे वो जूते बनाने के लिए जापान जाते हैं। वैसे ही अगर आप अन्य हीरो ग्रुप के बारे में पढ़े हैं तो उसमें भी आप देखेंगे कैसे हीरो होंडा जापान के साथ इसमें भी कोऑर्डिनेशन किया जाता है। तो ये वो दौर है जब जापान दुनिया को रूल कर रहा था। ऐसी कहानी आती है कि Japan will be the super power of the world. 1974 में दोस्तों अगर आप देखें तो उसके एक साल पहले 1973 में ऑयल शॉक आता है। जापान अगर देखें तो ऑयल कंज्यूमिंग इकोनॉमी होता है।
1973 में योम किपुर वॉर होता है, जिसके बाद जो अरब कंट्रीज होते हैं वो ऑयल एज अ वेपन में पहली बार यूज करते हैं और ऑयल के जो एक्सपोर्ट्स हैं उसको रोक देते हैं। तो पूरी दुनिया में ऑयल तेजी से उसके दाम सातवें आसमान पर पहुंच जाते हैं और ये सारे ऑयल इंपोर्टिंग कंट्रीज की इकोनॉमी तेजी से कोलैप्स करती है और वही आपको एक यहाँ पे इस प्रकार का डिस्टर्बेंस देखने मिलेगा। अदरवाइज फिर जापानीज इकोनॉमी रिकुपरेट कर जाता है, रिकवर कर जाता है और वापस सवा चार प्रतिशत पे ग्रो करता है 1990 तक। दोस्तों इस बीच में ये हाई इनकम इकोनॉमी बन चुका था और इस बीच में हाई इनकम इकोनॉमी 4.2% पे ग्रो कर रही थी। ये डेवलप्ड इकोनॉमीज लाइक यूएसए से काफी फास्ट था। जापानीज इकोनॉमी अभी भी यही कहा जाता है कि ये यूएसए को जल्दी सरपास कर जाएगा, ये सबसे बड़ी इकोनॉमी बनेगी। पर दोस्तों फिर 1991 में आप देखें तो पहली बार यहां पे झटका लगना शुरू होता है। दोस्तों 1995 जब आता है तब पहली बार अगर आप देखें तो जापानीज इकोनॉमी में डिफ्लेशन देखने मिलता है और उसके बाद से जो डिफ्लेशन की कहानी चलती है वो डिफ्लेशन की ही चलती जाती है। अब तक आप अगर देखें तो Japanese economy kind of deflation से ही सफर कर रहा है। दोस्तों ये बताता है कैसे अगर आप देखें 1991 से लेकर 2014 तक जापानीज इकोनॉमी स्टैग्नेट कर गई, बढ़ी ही नहीं, 0.9% ग्रोथ रेट लगभग स्टैग्नेट कर गई वो इकोनॉमी। यही कहानी कहा जा रहा है अब चाइना के साथ होने वाला है। दोस्तों कहा जाता है 1991 से लेकर 2001 तक जापान का लॉस्ट डिकेड था, क्या वही चाइना के साथ अब होने वाला है? दोस्तों कुछ ऐसा ही लग रहा है, जो जापान के साथ हुआ है वही अब चाइना के साथ हो रहा है। दोस्तों इस प्रकार के न्यूज अगर आप देखें तो इंडिया में भी आने शुरू हो गए हैं। ग्लोबली अगर आप देखें तो पिछले दो साल से इस प्रकार की कहानियां ग्लोबल मीडिया में चल रही हैं। तो क्या एग्जैक्टली हुआ है, आइए आपको बताता हूं। क्या चाइना मिडिल इनकम ट्रैप में फंसने वाला है, इन सब पे चर्चा करेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं काफी अलग-अलग विभिन्न पत्रिकाएं हैं जिसमें ये सारी न्यूज कवर की जा रही हैं। तो आइए डेटा सहित इस पर चर्चा करते हैं। दोस्तों सबसे पहले अगर आप देखें तो चाइना में डिफ्लेशन देखने मिल रहा है। डिफ्लेशन का क्या मतलब होता है, जैसा आप यहां पे देख सकते हैं डिफ्लेशन का सिंपल अर्थ क्या है, जो कॉस्ट है कमोडिटीज की, सर्विसेज की, वो बढ़ने के बजाय कम होने लग जाए। यानी कि अगर ये पेन है, आज इसकी कीमत पचास रुपए है तो कल इसकी कीमत पैंतालीस रुपए हो जाए, परसों इसकी कीमत चालीस रुपए हो जाए। तो ये क्या हुआ, डिफ्लेशन। तो दोस्तों इस प्रकार का डिफ्लेशन हमें चाइना में भी देखने मिल रहा है। अगर हम देखें कंज्यूमर प्राइसेस, यानी कि आपके मेरे जैसे लोग जब खरीदने जा रहे हैं तो वो अगर आप देखें तो जून 2023 में शून्य प्रतिशत हो चुका है। यानी कि आप अगर देखें तो इसकी जो पिछले साल की तुलना में जो सामान था दाम में कोई अंतर नहीं आया कंज्यूमर के लिए, सेम दाम पे उसे आज भी मिल रहा है। वैसे ही अगर आप प्रोड्यूसर की बात करें तो प्रोड्यूसर प्राइसेस में प्रोड्यूसर पिछले साल अगर कोई चीज सौ रुपए का बनाता था तो इस साल वो पंचानवे में बना रहा है, पांच प्रतिशत से गिरावट आई है।
अब आपको तो लगना चाहिए कि सर ये तो अच्छी बात हुई ना, चीजें सस्ती बन रही हैं, चीजें महँगाई दर नहीं है, ये तो बहुत अच्छी बात है। क्या ऐसा होता है? बिल्कुल नहीं। दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूँ इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन दोनों में ज्यादा हानिकारक कौन है, तो दोस्तों ये डिफ्लेशन है। इन्फ्लेशन चार परसेंट, तीन परसेंट अलग अलग इकोनॉमी के अनुसार अगर आप मॉडरेट दर का, लो रेट का इन्फ्लेशन देखें तो वो हेल्दी माना जाता है, पर अगर डिफ्लेशन हो जाए तो वो बहुत ज्यादा हानिकारक है। Deflation is very dangerous. क्यों ऐसा क्यों कह रहा हूँ मैं दोस्तों? अगर मान लीजिए मुझे एक घर खरीदना है, अब मान लीजिए घर की कीमत आज के वक्त में बारह लाख रुपए है। अब अगर बारह लाख में घर आज मिल रही है और मुझे किसी ने कहा कि भाई अगले साल ये घर की कीमत दस लाख हो जाएगी, तो क्या मैं घर खरीदूँगा? नहीं खरीदूँगा मैं। वैसे ही अगर मेरी, मुझे एक फैक्ट्री है, मुझे फैक्ट्री के लिए एक मशीनरी लेनी है, वो मशीनरी मुझे मान लीजिए आज के टाइम में उससे मैं कुछ गुड्स बनाता हूँ और वो गुड्स इस मशीन को लगाने में मुझे मान लीजिए पंचानवे रुपए का खर्चा होता है, तो मैं गुड्स को कहता हूँ मैं सौ रुपए में बेच के पाँच रुपए का मार्जिन मेरा प्रॉफिट का हो जाएगा। पर अगर मुझे कोई कह दे कि भाई अगले साल ना जो तुम सामान बना रहे हो इस साल तो तुम सौ रुपए में बेच लोगे, इस मशीन से अगले साल तुम्हारा सामान पंचानवे रुपए का बिकेगा, तो क्या मैं अभी भी वो मशीन लगाऊँगा? नहीं लगाऊँगा। तो दोस्तों कुछ वैसी ही बात हो रही है, अगर किसी इकोनॉमी में डिफ्लेशन हो जाता है तो उससे जो इन्वेस्टमेंट है ना वो रुक जाते हैं, तो इस वजह से जो प्रोडक्शन हो रहा है किसी इकोनॉमी में वो होना रुक जाएगा। वैसे ही आप देखें तो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन बंद हो जाती है। एम्प्लॉयमेंट क्यों रुक जाएगी? जाहिर सी बात है अगर डिफ्लेशन हो रहा है मतलब इकोनॉमी में कोई सामान कंज्यूम नहीं कर रहा, चीजें बन रही हैं, कोई खरीदार नहीं है। इसका क्या मतलब हुआ? आने वाले दिनों में इंडस्ट्रीज क्या कर देंगी? बनाना बंद कर देंगी, सामान स्टॉक पड़ा रह जाएगा, पड़ा रह जाएगा। फिर एक दिन आएगा जब इंडस्ट्रीज के पास क्या होगा कि लोन तो चुकाना होगा लेकिन प्रॉफिट होगा नहीं देने के लिए, इंडस्ट्री अपने आप को दिवालिया घोषित करके चली जाएगी और लोगों की नौकरी चली जाएगी। तो इस प्रकार से आप देखें तो ग्रेजुअली डिफ्लेशन किसमें तब्दील हो जाता है? रिसेशन में, और अगर और बुरा हुआ तो डिप्रेशन में। रिसेशन और डिप्रेशन में क्या अंतर होता है दोस्तों? रिसेशन अगर आप देखें तो ये नॉर्मल है, किसी भी economic ग्रोथ में अगर आप देखें तो इस प्रकार का साइकिल होता है जिसमें एक पीक आता है फिर ट्रफ आता है। तो पीक से ट्रफ के बीच में ये नॉर्मल जो प्रोसेस है इसी को हम कहते हैं रिसेशन। जब जीडीपी के ग्रोथ रेट में कुछ कमी आती है, जीडीपी अगर आप देखें तो अगर टेक्निकली कहा जाता है अगर दो कंसेक्यूटिव क्वार्टर नेगेटिव जीडीपी ग्रोथ कर रहे तो उसे रिसेशन कहते हैं। ये साइक्लिकल है, this is natural.
लेकिन जब जीडीपी 10 प्रतिशत तक से गिरनी शुरू हो जाए, ये अननेचुरल तरीके से जीडीपी गिरने लगे, तो उसको हम क्या कहते हैं, that is called as depression. बाकी आप इसको डिटेल में पढ़ लीजिएगा, यहां पे मैंने दे दिया है। तो इससे अगर आप देखें तो चाइना में बहुत भयानक डिफ्लेशन चल रहा है, जो लग रहा है ये रिसेशन एंड डिप्रेशन में कन्वर्ट हो सकता है। जापान के साथ कंपैरिजन करते हैं, आपको बहुत क्लैरिटी मिलेगी। जापान में दोस्तों पहली बार, जैसा मैंने आपको बताया था, डिफ्लेशन पहली बार उन्नीस सौ पंचानवे में देखने मिला था। आप देख सकते हैं दोस्तों, अगर हम जापान की बात करें तो यहां पे आप देख पा रहे हैं ये पहला डिफ्लेशन यहां पर आया है जापान के पास। इसके साथ इससे पहले भी आया था योम किपुर वॉर के टाइम, बट वो क्या था, वो अननेचुरल था, वो वॉर हुआ दुनिया भर में हुआ था, सारे ऑयल कंज्यूमर्स के साथ हुआ था, इंडिया भी उसमें कहीं ना कहीं फंसा था। तो उसके बाद अगर आप देखें तो 1995 में पहली बार इस प्रकार से डिफ्लेशन जापान को देखने मिलता है। और उसके बाद जापान के साथ क्या होता है, आप यहां पे देखिए, ये कंटिन्यूअसली इसी ट्रैप में फंसा रह जाता है। ये 2008-9 के फाइनेंशियल क्राइसिस तक अटका रहता है। रादर अभी भी देखें तो जापान में जो सेंट्रल बैंक की उसकी पॉलिसीज होती हैं अल्ट्रा लूज रहती हैं, क्योंकि वहां पे इन्फ्लेशन नहीं है, वहां पे डिफ्लेशनरी प्रेशर है, वो उसी को कॉम्बैट करने के लिए अपना पूरा का पूरा आप देखें तो सेंट्रल बैंक उसी प्रकार से काम करती हैं। और इस वजह से जापान का क्या हुआ, एक लॉस्ट डिकेड हो गया। जैसा मैंने आपको यहां पे बताया 0.9% का ग्रोथ, यानी 1991 में लगभग जो जापान इकोनॉमी थी वो वैसी ही रह गई। तो क्या चाइना भी वैसा ही हो जाएगा? आज जो उसकी इकोनॉमी है करीबन 20 ट्रिलियन की, जो वो खुद कहता है, क्या उसमें ही हम अटकने वाला है वो? आइए इसको और बेहतर समझते हैं। दोस्तों यहां पे कुछ लोग कहेंगे चाइना नहीं फंसेगा, चाइना क्या करेगा, डिफ्लेशन आ गया तो मॉनेटरी एक्सपेंशन कर दो। क्या मतलब? मतलब बड़ा सिंपल है, अगर डिफ्लेशन हो रहा है ना तो सस्ते में लोन दे दो सबको, ज्यादा से ज्यादा इकोनॉमी में क्या होगा, वापस प्रोडक्शन होगा, अपने आप डिमांड बढ़ेगी, लोगों को नौकरी मिलेगी और उससे और डिमांड बढ़ेगी, economic इंजन किक स्टार्ट हो जाएगा, यही कहते हैं। तो यहां पे डिफ्लेशन है तो मॉनेटरी एक्सपेंशन कर दीजिए। क्या ये सिंपल प्रोसेस है? क्या ये कामयाब होगा? नहीं होगा। चाइना की बात आज के टाइम में आप करें तो हर घर में जो हाउस होल्ड डेट है वो इनकम के, उस घर के, उस परिवार का जो इनकम है उससे डेढ़ गुना उस पर ऑलरेडी उधार है। तो क्या ऐसा परिवार और उधार लेना चाहेगा? नहीं लेना चाहेगा। दोस्तों अगर आप देखें ये जो डेढ़ गुना का जो इनकम का डेट हमें देखने मिल रहा है, ये अगर आप देखें तो ऐसा डेवलप्ड कंट्रीज में भी देखने नहीं मिलता है। यूएस में भी इतना बड़ा नंबर नहीं है जितना बड़ा नंबर चाइना में देखने मिल रहा है। दोस्तों वहां पे रियल एस्टेट क्राइसिस हुई, हुआ यूं, सबके सब लोग गए, जाके घर खरीदने चले गए, घर भी ले लिया, लोन ले लिया, बोले कोई बात नहीं किराए पे चढ़ा देंगे, ईएमआई आएगा, वो किराए से लेके हम बैंक को जमा कर देंगे। हुआ क्या, घर इतने बन गए कि लोग किराए पे लेने वाला कोई आया नहीं, और लोन तो आज चुकाना पड़ रहा है लेकिन किराया कुछ मिल नहीं रहा है। आधे से ज्यादा लोग बोल दिए कि भाई अब घर में हम और पैसे ना दे पाएंगे, और इस प्रकार से एक रियल एस्टेट क्राइसिस चल रहा है। दोस्तों इसी प्रकार की क्राइसिस वहां देखने मिल रही है। चाइनीज कंपनीज ऑलरेडी उन पर इतना ज्यादा डेट हो गया है कि अब वो नया डेट नहीं लेना चाह रहे। सेम कहानी वहां के हाउस होल्ड्स की भी है। जो होम ओनर्स है ना, जो ऑलरेडी उनके ऊपर जो डेट है उसको वो जल्दी से रीपे करना चाह रहे हैं। कारण क्या है? कारण है वो जल्दी ही रिटायर होने वाले हैं कुछ सालों में, आने वाले दिनों में उनको नहीं दिख रहा इनकम का और कोई सोर्स, और उनको ऐसा लग रहा है आने वाले दिनों में उनकी इनकम कम हो जाएगी। मान लीजिए मुझे हर साल सौ रुपया लोन का रिपेमेंट करना पड़ता है और इस वक्त मेरी इनकम डेढ़ सौ रुपए है, तो मैं क्या करता हूं, पचास रुपया में गुजारा करता हूं और सौ रुपए का जल्दी से चुका देता हूं। मान लो मुझे अंदेशा हो जाए अगले साल मेरी इनकम एक सौ बीस रुपए हो जाएगी, तो अगर मुझे ये अंदेशा हो रहा है तो मैं क्या करूंगा, मैं अभी से लोन ज्यादा चुकाना शुरू कर दूंगा, क्योंकि लोन तो मुझे बराबर चुकाना पड़ रहा है लेकिन मेरी इनकम कम होने वाली है। नतीजन क्या होगा, मैं जल्दी से लोन चुकाना चाहूंगा। तो क्या मैं इस वक्त में और लोन लेना चाहूंगा? बिल्कुल भी नहीं। ये सारे इंडिकेटर्स हैं कि आने वाले दिनों में चाइना में जो लोन का डिमांड है वो बहुत कम रहने वाला है। तो आप भले कम इंटरेस्ट रेट में लोन दे दीजिए, उससे ऐसा नहीं होगा कि जो मॉनेटरी एक्सपेंशन का कोई प्रभाव होगा और इस प्रकार से क्राइसिस से वो उभर पाएंगे। यानी चाइना लगभग फंस चुका है। दोस्तों यहाँ पे सबसे बड़ी समस्या क्या है, जापान तो हाई इनकम में ट्रांजिशन कर चुका था, चाइना आज भी अगर आप देखें तो ये एक मिडिल इनकम कंट्री है। Japan, South Korea, Taiwan, Ireland, Hong Kong, ये सब कभी मिडिल इनकम में थे और अब ये ट्रांसफॉर्म करके हाई इनकम में जा चुके। चाइना आज भी अगर आप देखें तो हायर मिडिल इनकम इकोनॉमी है, हाई इनकम में नहीं जा पाया, अपर मिडिल इनकम इकोनॉमी में फंसा हुआ है। और वहां पे रिपोर्ट्स आ रहे हैं कि उसकी इकोनॉमी स्टैग्नेट कर जाएगी, यानी वो क्या हो जाएगा, यहीं पर फंस जाएगा। दोस्तों लो इनकम से मिडिल इनकम पे जाना आसान है। जब आप लो इनकम से मिडिल इनकम में जाते हैं तो कहीं ना कहीं आप अपनी इकोनॉमी में मेजर चेंजेस लाते हैं। आपका जो सोसाइटी का स्ट्रक्चर है, डेमोग्राफी है, वो बदलती है, डेमोग्राफिक डिविडेंड आता है। उस वक्त में आप देखें तो आपके पास सरप्लस मैन पावर होता है, तो इसलिए आप आसानी से कम रेट पे चीजों को बना के मैन्युफैक्चरिंग इकोनॉमी या कोई भी इकोनॉमी, सर्विसेज इकोनॉमी बना पाते हैं। तो low income to middle income जाना आसान है, लेकिन मिडिल इनकम से हाई इनकम जाना बड़ा कठिन है। इसमें से कई कंट्रीज हैं जो कई सालों से फंसे हुए हैं। ब्राजील देख लीजिए, सालों से मिडिल इनकम पे फंस गया है। वैसे ही अगर आप देखें तो थाईलैंड भी आप देखें तो काफी साल से फंसा हुआ है। कई इकोनॉमीज हैं जो कि मिडिल इनकम से हाई इनकम पे नहीं जा पाती। कारण क्या है? मिडिल इनकम से हाई इनकम जाना कठिन है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखें तो हाई इनकम में जाने के लिए आपको इनोवेशन वाली इकोनॉमी बनानी होगी, कुछ modern level of development, modern model of economic development लाना पड़ेगा। ट्रेडिशनल मॉडल काम नहीं करता, कुछ नया करना पड़ता है। तो चाइना भी प्रयास कर रहा है इनोवेशन वाली इकोनॉमी बनाने का, लेकिन लग रहा है मानो जैसे अगर वो आने वाले पांच छह साल में कुछ नहीं किया तो वो बुरे तरीके से फंसने वाला है। उसके ऊपर से दोस्तों यहां पे इस प्रकार के न्यूज आते हैं। सैटेलाइट डेटा से ऐसा दिखता है कि चाइना, रशिया और अन्य नॉर्थ कोरिया जैसी जो अथॉरिटेरियन इकोनॉमीज हैं वो अपने जीडीपी को ओवरस्टेट करती हैं। यहां पे इंडिया का एग्जांपल दिया गया है, इसी में वो कह रहे हैं देखिए 2012, 2016 कितना ज्यादा यहां पे आप देखिए अंधेरा है और अब यहां पर देखिए कितनी रोशनी है। ये कुछ इस प्रकार से आप देखें तो इंडिया में जो लाइट इंटेंसिटी कितनी रही उससे वो economic ग्रोथ नापते हैं, उनका एक पैमाना है, रिसर्चर्स का पैमाना है। और इसी के अनुसार अगर वो चाइना पे इस मॉडल को बैठाते हैं, रशिया पे इस मॉडल को बैठाते हैं, नॉर्थ कोरिया पे ऐसा ही मॉडल बैठाते हैं, तो उनका कहना है कि इनका जो लाइट में उतना चेंज नहीं दिख रहा जितना उनकी economic ग्रोथ में वो नंबर्स में क्लेम करते हैं। अब जाहिर सी बात है इनका भी कुछ मॉडल होगा तो प्रॉपर रिसर्चर्स के द्वारा बनाया गया है, तो कुछ ना कुछ वो भी एक प्रॉपर तरीके से बैक्ड होगा। तो यहाँ पे ब्रुकिंग्स इंस्टीट्यूशंस का ऐसा कहना है कि 2019 तक में चाइना ने ऐसा कहा है उनका कि हर साल वो अपनी economic ग्रोथ को 2% से ज्यादा से क्लेम करता है, जो कि एक्चुअल नंबर से हर साल 2% कम है। बेसिकली वहां पे हुआ यूं है कि हर साल अगर आप देखें तो जो प्रेडिसेसर ने गलती कर दी कि और ज्यादा economic ग्रोथ एक्सप्लेन कर दी, उसने कह दिया कि 8% पे ग्रो किए, तो अगला जो आएगा वो कैसे बोल दे कि नहीं भाई इस बार तो हम 4% पे ग्रो किए हैं, क्योंकि उसने तो ऑलरेडी 2% ज्यादा ग्रोथ क्लेम किया था ना। ऑलरेडी इकोनॉमी में स्लो डाउन हो रहा है, उसमें प्रेडिसेसर ज्यादा क्लेम कर रहा है। तो अब क्या हुआ है, एक साइकिल बन गया जिसमें हर साल दर साल वो 2% ज्यादा क्लेम करते हैं। तो ऐसा कहा जाता है कि चाइनीज इकोनॉमी आज भले 20 ट्रिलियन करीब पे है, लेकिन ये उनका ऑफिशियल नंबर है। मिडिल इनकम में इसके बावजूद वो ऑफिशियल नंबर्स के अनुसार हैं। एक्चुअल नंबर तो हो सकता है ये 16 ट्रिलियन पे हो या 15 ट्रिलियन पे हो, कुछ तो कहते हैं कि 12 से 10 ट्रिलियन भी हो सकती है, 9 ट्रिलियन भी हो सकता है। वो थोड़ा ज्यादा ही मुझे फारफेच लगता है, लेकिन फिर भी रियलिस्टिकली अगर आप देखें तो चाइनीज इकोनॉमी 15 ट्रिलियन या 14 ट्रिलियन जरूर होगी। तो यानी कि अभी उसको और बहुत ज्यादा economic ग्रोथ का फासला पार करना है हाई इनकम में जाने के लिए। इसके ऊपर दोस्तों सबसे बड़ी समस्या डेमोग्राफी। आज ये आप एज पॉपुलेशन पिरामिड देख रहे हैं, जापान का ये पॉपुलेशन पिरामिड 2013 का है, चाइना का ये पॉपुलेशन पिरामिड 2030 यानी आने वाले 7 साल में होने वाला है। दोनों एग्जैक्टली सेम लग रहे हैं, यानी कि चाइना की पॉपुलेशन पूर्ण रूप से जापान जैसी एजिंग पॉपुलेशन में तब्दील हो चुकी है। जब पॉपुलेशन एजिंग हो जाएगी यानी ज्यादा से ज्यादा लोग क्या कर रहे होंगे, काम नहीं कर रहे होंगे, वो डिपेंडेंट होने वाले हैं, इकोनॉमी में नया वैल्यू एडिशन नहीं होगा। वो क्या करेंगे, वो अगर आप देखें तो उन पर ज्यादा खर्चा होगा हेल्थ केयर में और इस प्रकार के खर्चे बढ़ने वाले हैं। तो क्या वैसी इकोनॉमी सुपर पावर बन सकती है? वैसी इकोनॉमी कैसे बनेगी सुपर पावर? यानी कि this is the end of the China's growth story. दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको आज की एनालिसिस पसंद आई होगी, तो लाइक जरूर कीजिएगा। इसके सिवा बहुत जरूरी अनाउंसमेंट है, प्लीज सुन लीजिए। दोस्तों जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं, हर तीन में एक सिलेक्शन यूपीएससी में Unacademy से हुआ है। वो इसलिए हो पाया है क्योंकि हम क्वालिटी एजुकेशन दे रहे हैं और ये क्वालिटी एजुकेशन आपके लिए अब और भी अफोर्डेबल हो चुका है। लेकिन दोस्तों आज रात को प्राइस हाइक होने वाली है, तो सात हजार नौ सौ निन्यानवे बस आज के लिए ये कीमत आखिरी दिन है जब आपको नौ सौ से अधिक घंटे लाइव क्लास के मिल रहे हैं, कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस कवरेज मिल रहा है, मेंस की प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज भी इसमें मिल रही है और साथ साथ टॉपर्स क्लासेस भी है। दोस्तों ये सब आपको तब अवेलेबल है जब आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पिंड कमेंट में आपको लिंक मिलेगा, यूज द कोड के सी टेन और उसको जाके जल्दी से अप्लाई करें। इसके सिवा दोस्तों कल यानी आज रात को रादर बारह बजे प्राइस हाइक होने वाली है, तो उसके पहले जरूर सब्सक्रिप्शन ले लें। आप चाहें तो ऑप्शनल कॉम्बो भी ले सकते हैं जिसमें आपको ये पूरा उड़ान बैच तो मिलेगा ही, साथ साथ ऑप्शनल सब्जेक्ट भी मिल जाएगी जिसमें आपको आंसर राइटिंग भी मिल रही है, टेस्ट सीरीज भी है। दोस्तों ये सारे ऑप्शनल्स हैं जो कि आप चुन सकते हैं, जैसा यहाँ पे हमने दिया है ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पीएसआईआर, एंथ्रो, आप जो ऑप्शनल चाहे चुन सकते हैं। चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे में आपको मिल रहा है, लेकिन अगेन प्राइस हाइक के बाद कीमत बढ़ जाएगी। इस लेक्चर का पीडीएफ मिल जाएगा, डाउनलोड कर लें। आपको सारे ऑप्शनल्स इंडिविजुअली भी मिल रहे हैं सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में, बस आज रात तक, उसके पहले ले लें। सात अगस्त से दोस्तों हमारा NCERT foundation plus comprehensive GS batch भी स्टार्ट हो रहा है, जिसमें ग्यारह सौ से अधिक घंटे बैच आवर्स हैं, चालीस प्रीलिम्स, दस मेंस के टेस्ट सीरीज हैं, टॉपर्स क्लासेस हैं, मेंटरिंग है, ये सब आपको मिल रहा है केवल ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पिन कमेंट में आप देख सकते हैं, लिंक मिल जाएगा। वैसे ही Pathfinder का एनसीईआरटी फाउंडेशन बैच है, ये आपको मिल रहा है दोस्तों केवल चार हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। टेन थर्टी ए एम सात अगस्त को ये बैच भी स्टार्ट हो रहा है, इसका हिस्सा जरूर बन जाए। हमारी फैकल्टी है, पर्सपेक्टिव सीरीज को देखें और हमें हमारे सारे के सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर जरूर फॉलो करें।